हैं आज मेरे पास दो तरह का यहार बाडस है Sean एक esthe realme its modulesice का दूसरा है यहां के बोड का यह पुराना मोडल है इसमें इस तरह का बढा आता है तो दोस्तो दोस्तो देख सकते हैं यह जो बाडस है यह आपका यू गे आप जिससे आप इसे चार्च कर सकते हो और यह जो है यह नॉर्माल माइक वी वेस्वी में आता है और दोस्तों यहां पर देख सकते हैं यहां पर जो इसका बड्स है इसमें LED नहीं जलता तो इसमें पॉब्लम होता देखिए यह चालू तो हो गया है लेकिन इसमें LED जो है वो नह क्यों है यह आपको जो है दोसे धाई हाजर में मिल जाता है तो यहाँ पहले हम पहले इसे करेंगे तो पहले हम माल्डिमीटर को लेंगे माल्डिमीटर को यहाँ पर 20 role DC सेट करने के बाद यहाँ पर देखेंगे कि किसमें कितना voltage आ रहा है देखिए यहाँ पर 5.39 रहा है, सारे 5V DC में आ रहा है मतलब ये बर्ट चार्ज होने के लिए इसमें एनफ पावर वो है तो यह अच्छे से जो हैं इसमें जो इलेक्ट्रिक है, वो है मतलब यहां पे बैटरी जो में ऐसका । तो अब हम देखेंगे यहां पे तो इस में भी आपका एक Bakery रहता है तो बैटरी रहने की बाद भी ये काम नहीं कर रहा है तो इहां पे check करेंगे तो पहले आपको दोनों जो यहां पर पीन देख सकते हैं यहां फेशंपने की टुझा दोई अदी Carson cuanti ढूआ है आपको आ गिसना आ एक ज्यादा तर जो बड़ता है इसमें आपका ज्वह कारभन गिपने जाता है जिससे कणेक्टिवीटी अच्छे से नहीं होता थी कहें तो यहाँ पर अच्छे लेना है यहां पर घिसने के बाद ही आपको इसे क्लीन करके यहां पर चार्जिंग पर बीठाना है ठीक है उसके बाद यहां पर देख सकते हैं दूसरा पॉइंट है इसको भी आपको अच्छे से साफ कर लेना है ठीक है अच्छे से साफ कर लेने के बाद यहां पर देख सकते हुआ है यह इसके साथ टच होता है तो यहां पर पतला सा इस तरह का जो देख सकते हैं सेंड पेपर से भी घिस सकते हैं या तो इस तरह से आपको सेंड पेपर को जो है लेना होगा लेने के बाद यहां पर थोरा सा इस तरह से देख सकते हैं इस तरह से आपको यहां पर थोरा लगा हुआ के नहीं तो देखी यह चमक रहा है तो यहां पर इसे यहां पर चार्ज पर लगा देना है ठीक है तो यह चार्ज होगा तो दोनों में ही आपको सेम करना है इसमें भी आपको क्लीन करना है तो देखी यहां पर थोड़ा डश्ट लगा हुआ है इसको भी आपको से मरें रखते हैं तो यहां पे देख सकते हैं यहां से खो प्रेट केuelle के रही हां धागाय ओपर कि यहां है उध्युम्फ करते हैं यहां खूलिया यहां लॉप थे से आपको धीरे-धीरे से खोलना है और दोस्तों इसमें ज्यादा प्रेशर लगाने की जरूरत नहीं है नहीं तो इसका अंदर का जो सर्कुट है वो कट जाएगा ठीक है ये इसका गोंद जो है थोड़ा सा लगा हुआ है तो यहां पर आपको धीरे धीरे इसे खोलना है ठीक है तो देख सकते हैं यहां पर इसका सर्किट पूरी तरह से आपको दिख जाएगा तो देखिए यह रहा इसका सर्किट और यहां पर देख सकते हैं टच वाला जो सेंसर होता देख सकते हैं यह थोरा सा उठा हुआ है यह वाला तो यह वाला सेंसर जो है यह इसके साथ लगा रहता है ठीक है यह वाला प्लेट के साथ तो जब इसके साथ टच होता है तो इसके साथ भी टच होता है ठीक है तो इसे पहले हम हटाएंगे तो देखिए यह इधर है तो उसक इसका जो सर्कीट है इसे उठाना है थोड़ा थोड़ा करके प्रेस करके इसका जो सर्कीट है इसे उठाना है तो देखिए दोस्तों मैंने यहां पे थोड़ा सा थोड़ा सा करके इसमें प्रेस करके इसका सर्कीट जो है उपर उठा दिया है तो देखिए दोस्तों यह उपर वोल्ट का बैटरी है तो दोस्तों यहां पर आपको जो है मल्टिमीटर से चेक करना है कि इसमें कितना वोल्टेज आ रहा है ठीक है तो यहां पर चलिए दोस्तों चेक कर लेते हैं तो यहां पर इसे रखते हैं रखने के बाद आपको मल्टिमीटर को जो है 20 वोल्ट डीसी प और है तो बैटरी तो हमने चेक कर लिए बैटरी जो है वह ओके है अभी ओइल कंडिशन में देखिए बैटरी जो है वह फूला नहीं है तो अब हम चेक करेंगे तो यहां पर जो चेक करना है वह हमारा स्पीकर तो देखिए यहां पर स्पीकर लगा हुआ होता है तो यहां पर स्पीकर से जो है रेड एन ब्लैक वायर जो है इधर आ रहा है तो इसे भी आपको चेक करना है अगर स्पीकर खराब होगा तो यह बीप नहीं करेगा तो यहां पर हम मल्टिमीटर को जो है सकती है आपको एक चीज ओद्याना है यह पर देख सकते हैं इसके साथ यह तो दकर i take होता है यहाँ एक चालू ही सबत एक तो सब्सक्राइब और पैसे रहा है तो देखी यहां पर यह जो सेंसर है यह इकर टाच होता है तो देखिए देख सकते हैं यहां पर दो जो प्लेट है इसके साथ यह वाला सेंसर जो है टाच होता है तो यहां पर इसका ठककन जो है इसे लगा देते हैं तो हमारा यह बड़ जो है यह अभी बिल्कुल ओके है लेने के बाद यहां पर आपको जो है थोरा सा द आपको यह ध्यान से करना है, तो देखिए, मैंने यहाँ पे एक side खोल दिया है, दूसरा side भी अच्छे से आपको खोल लेना है, तो देखिए, इसको इस तरह से आपको खोलना है, देख सकते हैं दोस्तों, यह पूरी तरह से खुल गया है, और देखिए दोस्तों, यहाँ पे इसका magnet भी लगा हुआ है इसमें भी battery रहता है इसका battery जो है full charge होने के बाद है आपका जो ये bird's है वह charge होता है अगर आपका ये वाला section जो है चार्ज नहीं हो रहा है तो इसका battery भी change कर सकते हो तो देखिए यहाँ पर दोनों point है इसमें आपका जो voltage है वो जो है आपका 5 वोल्ट आना चाहिए था तो पहले मैंने आपको दिखाया था तो यहाँ पर जो वोल्टेज है वो 5 वोल्ट आ रहा है देखिए यहाँ पर इसका जो वोल्टेज है वो 5 वोल्ट आ रहा है ठीक है तो यहाँ पर यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पर ए टच करके देखना है कि बैटरी का कंडिशन कैसा है तो यहां पर 3.7 वोल्ट होना चाहिए तो देखिए दोस्तों यहां पर हमारा बैटरी जो है वो कितना है तो देखिए दोस्तों यहां पर हमारा बैटरी जो है वो 4.21 वोल्ट है ठीक है तो चलिए दोस्तों इसे आपको वारेंटी है वो six month का वारेंटी है देख सकते हैं यहाँ पर एक जो है यह तीन सो एमेच का बैटरी है और यह जो है यह 500 एमेच का बैटरी है यह ब्रैंडेड है and well and good condition में है तो आप चाहे तो इसे लगा सकते हैं ठीक है देख सकते हैं मेरा जो device है वो अभी okay है तो यहाँ पर simple साब को Bluetooth को on करना है और यहाँ पर दोनों देख सकते हैं टच पॉइंट इसे दवा के रखना है डवा के रखने के बाद यहाँ पर देखिए यहाँ पर बट्स क्यूट जो है वो connect होने की कोशिश कर रहा है तो यहाँ इसे connect करना है तो जब तक जो है 15 स्बेसे नहीं हो जाता तो आपको इसे ठोडना नहीं है तो 15 स्बस्ट के बाद ही यह ऑसाथ पोन के साथ प्यार था उससी के साथ ठोड़ा गवरग हो गया है तो दिखिए दूस्तों इहाँ पर हमारा जो बट्स क्यूट है उसके साथ ये से अब ये अच्छे से काम करेगा